नमस्कार, मैं हूं प्रीति सिंह और आप देख रहे हैं INN24। रुक करते हैं खबरों की तरफ। दिव्यांग समाज के महत्वपूर्ण अंग है, उनके प्रति समाज का सकारात्मक रुख अथवा अपनापन उन्हें सामान्य जीवन जीने का आत्मविश्वास दिलाता है। यह बात जिलाधीश अमृत विकास तोपनो ने बताते हुए समाज से दिव्यांगों के लिए आयोजित शाला प्रवेशोत्सव व न्योता भोज के लिए आयोजकों के प्रयास की प्रशंसा की। गौरतलब है कि आज जिले के एकमात्र दृष्टिबाधित विद्यालय में नवीन सत्र के प्रवेशार्थी बच्चों के प्रवेशोत्सव व न्योता भोज कार्यक्रम के मुख्य अतिथि कलेक्टर अमृत विकास तोपनो ने बच्चों को पुष्प भेंट कर अभिनंदन किया तथा अपने कर कमलों से उन्हें भोजन परोसकर बच्चों के साथ आयोजकों का भी दिल जीत लिया। उन्होंने उपस्थित लोगों से दिव्यांगों के साथ जुड़कर उनके मदद का आग्रह किया। आओ मिलकर करें एक वादा, दिव्यांगों के लिए करे कोई कम तो कोई ज्यादा। इन पंक्तियों के साथ कार्यक्रम के अध्यक्ष एवं उच्च न्यायालय अधिवक्ता चितरंजन पटेल ने बताया कि हमेशा अपने जीवन के यादगार पलों को दिव्यांगों के साथ मनाते रहे हैं और आज भी अपना जन्मदिवस दृष्टिबाधित बच्चों के साथ मनाते हुए अत्यंत खुश हूं। खासकर जब सभी सहयोगी संगठनों के प्रमुख लोग आज प्रवेशोत्सव की बेला में मेरे जन्मोत्सव पर आयोजित न्योता भोज में शामिल होकर सभी शुभकामनाएं व्यक्त कर रहे हैं। विशिष्ट अतिथि एसडीएम अरुण सोम ने बच्चों के उज्जवल भविष्य की कामना करते हुए अपने मधुर गीतों से बच्चों और हाजिर लोगों को मंत्रमुग्ध कर दिया।
जिले के एकमात्र दृष्टिबाधित विद्यालय में शाला प्रवेशोत्सव मनाया गया। इस अवसर पर विद्यालय के संचालक बिंदेश्वरी जी, संस्थापक जसवंत जी और शाला परिवार के लोग उपस्थित थे। ये संयोग है कि आज मेरा जन्मदिन है और इस संस्था का मैं जन भागीदारी समिति का अध्यक्ष होने के नाते आज हम लोगों ने यहाँ नेता भोज का भी आयोजन किया। इस अवसर पर जिले के सम्माननीय कलेक्टर एसडीएम महोदय, समाज के विभिन्न लोग, मानवाधिकार संगठन के लोग, शासकीय विद्यालय प्रबंधक संघ के लोग और मीडिया के साथी भी उपस्थित रहे। निश्चित रूप से यह कार्यक्रम इन बच्चों के लिए प्रेरणादायी रहेगा, जहां समाज के सम्माननीय लोग इन बच्चों के साथ आज उपस्थित होकर उनको आशीर्वाद दिए, उनके जीवन के लिए मंगल कामनाएं की और उनके साथ बैठकर भोजन किया। निश्चित ही ये बड़े सुखद विषय है कि समाज के दिव्यांग बच्चों के साथ समाज के सम्मानीय लोग जब इकट्ठा होते हैं तो उनके जीवन में रोशनी फैलेगी, ऐसा उम्मीद है।
इस कार्यक्रम के माध्यम से हमें पता चला कि शक्ति जिले में जो नेत्र बधिर बच्चे हैं, दिव्यांग हैं, उनकी भी जो है ख्याल रखा जा रहा है। गांव मतलब शहर के जो निवासी है शक्ति जिले के, उनकी ये सराहना पहल है कि वो लोग जो है मिलजुल कर जो है दिव्यांग बच्चों की जो है मतलब हर्षोल्लास के साथ सपोर्ट कर रहे हैं और उनको आगे बढ़ावा दे रहे हैं। इस कार्यक्रम में मैंने उपस्थिति देकर एक चीज़ पाया कि जो बच्चे थे यहाँ, वो बहुत ही प्रिय और बहुत ही मासूम और बहुत ही प्यारे बच्चे हैं। उन बच्चों को बेसिकली समाज में एक तरह का सपोर्ट चाहिए और ये समाज की ज़िम्मेदारी बनती है कि वो सामने से आगे आए और बच्चों को सपोर्ट करे कि वो कुछ बन सके। इस कार्यक्रम के माध्यम से जो ऑर्गेनाइज़र्स थे, उन लोगों ने बेसिकली एक भोज भी रखा था बच्चों के लिए, जिसमें मुझे भी बहुत अच्छा लगा बच्चों को देखकर कि बच्चे जो है जिनको प्यार और लाड चाहिए, उनको कोई तो है जो देख रहा है। मुझे बहुत अच्छा लगा और हम कोशिश करेंगे जितनी योजनाएँ जो हैं शासन की, उनसे इनको जोड़ा जा सके और इनके लिए कुछ किया जा सके।